आज की वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे कैसे आप अपने बनाए हुए वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। राइट नाउ यहाँ पे आप देखोगे मेरे पास एक वेबसाइट का डिज़ाइन है। इसी तरीके से आपने भी कुछ वेबसाइट क्रिएट किया होगा जिसके ऊपर मल्टीपल पेजेस होंगे और जाहिर सी बात है उसकी एक फंक्शनैलिटी होगी। तो हम यहाँ पे डिटेल में ये सीखेंगे कैसे आप इसे ऑनलाइन लेकर के आओगे, इसका एक लिंक जनरेट करोगे ताकि पूरी दुनिया से कोई भी इसे देख सके। राइट नाउ ये एरिया यहाँ पे खाली है, जब ये ऑनलाइन आ जाएगा तो आप भी इसे ऑनलाइन देख सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें एक सॉफ्टवेयर, एक टूल की रिक्वायरमेंट होगी जिसका नाम है विनरार। आप गूगल पे जाके सर्च करोगे डाउनलोड विनरार, यहाँ से आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, इसको डाउनलोड करना है और अपने कंप्यूटर लैपटॉप में इंस्टॉल करना है। इसे करना बिल्कुल फ्री है, मेक श्योर आप इसे करके रखें। इसके बाद आप आ जाओगे अपने फोल्डर में जहाँ पे आपकी वेबसाइट की सारी फाइलें स्टोर हैं। आपको उन सारी फाइलों को सेलेक्ट करना है, राइट क्लिक करके ऐड टू आर्काइव। ये ऐड टू आर्काइव का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपके कंप्यूटर में विनरार इंस्टॉल होगा। नाम आप जो मर्जी रखें, लेकिन ध्यान दे जिप फाइल पे क्लिक करना है। ओके के ऊपर क्लिक करें तो ये जो फाइल है ना, ये हमारे वेबसाइट का एक बैकअप फाइल है, कंप्रेस्ड फाइल है। इसे ऑनलाइन बहुत ही ईजिली अपलोड किया जा सकता है। अब हमें क्या करना है, इस बैकअप फाइल को ऑनलाइन माइग्रेट करना है। किसी भी तरीके की वेबसाइट को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें कम से कम दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है डोमेन नेम, दूसरा होता है होस्टिंग। डोमेन नेम होता है नाम, पहचान, आइडेंटिटी, जैसे Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com. हमारे केस में DomainRacer डॉट कॉम। ऐसे ही आपने भी कुछ ना कुछ नाम सोचा होगा, ये कहलाता है डोमेन नेम। होस्टिंग होता है स्टोरेज प्लेस, जहाँ पे आपकी वेबसाइट की सारी फाइलों को आप स्टोर करके रखोगे। तो अगर आप DomainRacer डॉट कॉम पे आओगे तो इन दोनों ही सर्विसेज को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको सिर्फ डोमेन नेम की रिक्वायरमेंट हो तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। हमें डोमेन एंड होस्टिंग दोनों की रिक्वायरमेंट है तो यहाँ से हम जाएंगे web hosting के पेज के ऊपर। यहाँ पे आप रीड आउट कर सकते हो। DomainRacer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty times server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। इसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से DomainRacer डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो।
मैं करंटली यहाँ पे सिल्वर को सेलेक्ट कर रहा हूँ। ड्यूरेशन को सेलेक्ट करके आपको व्यू मोर पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको एक डोमेन नेम सेलेक्ट करना है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, डॉट कॉम, डॉट इन, डॉट जो भी आपको रिक्वायरमेंट है ये आप सेलेक्ट करें। चेक के ऊपर क्लिक करें। एक बार ये अवेलेबल हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करें। यहाँ पे अपने डिटेल्स को चेक करें, आपको क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड हो रही हैं। सारा कुछ वेरीफाई करने के बाद कंटिन्यू करें, अगेन कंटिन्यू करें। यहाँ से अपना होस्टिंग प्लान चेक करें, डोमेन नेम चेक करें, कुछ एडिट करना हो यहाँ से एडिट करें, कुछ एक्स्ट्रा दिखता है तो डिलीट करें। सारा कुछ कंप्लीट होने के बाद चेकआउट के ऊपर क्लिक करें तो ये हमारा चेकआउट पेज है। जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, अपना एक अकाउंट क्रिएट करते हो, उसी तरीके से यहाँ भी आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है, अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं और अपने ऑर्डर को कंप्लीट करना है। एक बार आप इस प्रोसेस को पूरा कर लेते हो, इसके बाद आपको जाना है लॉगिन पेज के ऊपर और ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने दिया था वो प्रोवाइड करके सिंपली लॉगिन बटन पे क्लिक करें। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सिंपली सर्विसेज के ऊपर क्लिक करें और जिस भी डोमेन के ऊपर आपको अपने वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना है उसके नाम के डोमेन के जस्ट ऊपर जो नाम है उसके ऊपर क्लिक करें। राइट हैंड साइड पे एक ऑप्शन है log in to C panel, simply इसके ऊपर क्लिक करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो DomainRacer के web hosting सर्वर्स में आपको 100 प्लस ऑप्शंस मिलते हैं चीज़ों पे डील करने के लिए, जैसे कि ईमेल्स पे डील करने के बहुत सारे टूल्स हैं, जेट बैकअप के बहुत सारे टूल्स हैं, फाइल्स को हैंडल करने के लिए बहुत सारे टूल्स हैं। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर यहाँ पे टूल्स दिए हुए हैं। हमें जाना है फाइल्स पे, इसके बाद फाइल मैनेजर के ऊपर क्लिक करें, यहाँ से पब्लिक अंडरस्कोर HTML पे क्लिक करें और इस जगह पे हमें अपने वेबसाइट के फाइलों को अपलोड करना है। ऊपर हमारे पास अपलोड बटन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको अपने फाइल को सेलेक्ट करके अपलोड करना है या फिर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी उसे अपलोड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ड्रैग किया, इस जगह पे ला करके ड्रॉप किया। इस प्रोसेस के कंप्लीट होने का वेट करें। एक बार जब ये यहाँ पे ग्रीन कलर का हो जाता है तो आप चाहें तो इस पर्टिकुलर टैब को यहाँ से कट कर सकते हो। इस जगह पे आकर के सिंपली आपको इसको रीलोड करना है। अपने बैकअप फाइल पे राइट क्लिक करें, एक्सट्रैक्ट करें, एक्सट्रैक्ट फाइल्स पे क्लिक करें एंड क्लोज करें। अब हमारी फाइल्स यहाँ पे अपलोड हो चुकी हैं, रीलोड करके आप उसे देख लेना। जो बैकअप फाइल है उस पर राइट क्लिक करके डिलीट कर देना है, क्योंकि अब हमें इसकी रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं है तो हम इसे डिलीट कर सकते हैं। तो इसी के साथ वेबसाइट को अपलोड करने का प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब आ जाओगे आप अपने डोमेन नेम पे और सिंपली उसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ये वेबसाइट हमारा यहाँ पे ऑनलाइन आ चुका है। अब इसे पूरी दुनिया से कोई भी अपने मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर किसी भी डिवाइस के ऊपर इस वेबसाइट को ऑनलाइन चेक कर सकता है। हो सकता है जब तक आप इस वीडियो को देखो शायद ये वेबसाइट आपको ऑनलाइन देखने को ना मिले, क्योंकि मुझे और भी रिकॉर्डिंग्स करनी होती है तो मैं जनरली फाइल्स को डिलीट कर देता हूँ। लेकिन आप इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके बहुत ही ईजिली अपने वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.